साथियों, हमारे देश में राजनीती गठबंदोनों की एक लंबी परंपरा रही है, लेकिन जो भी गठबंदन नेगेटिविटी के साथ बने, बेक कभी भी सफल नहीं हो पाए, कॉंग्रेस ने नब्बे के दसक में देश में अस्थिरता लाने के लिए गठबंदनों का इस्तेमाल किया, कॉंग्रेस ने सरकारे बनाई, सरकारे बिगाड़ी, इसी दोर में 1998 में एंडिये का गठन हुआ था, लेकिन एंडिये क्यों होगा ना, क्या तब सिर्फ सरकार बनाना या सत्ता हासिल करना ही एंडिये का लक्ष था, आप भी जानते हैं, ऐसा नहीं था, एंडिये किसी के विरोध में नहीं बना था, एंडिये किसी को सत्ता से हटाने के लिए नहीं बना था, बलकि एंडिये का गठन देश में स्थिर्टा लाने के लिए हुआ था, और जब देश में सिर्ष सरकार होती है तो देश वो फैसले करता है जो काल जई होते हैं देश की दिशा बदलने वाले होते हैं। यह हमने अटल जी के कारकाल के दोरान भी देखा और यह पिछले नव वर्षों में भी हम बार बार देख रहे हैं। भारत में स्थीर और मजबुत सरकार होने से आज पूरे विश्व का भारत पर भरोसा बढ़ा है।